नमस्कार, Vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन ने वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 जारी किया और मनरेगा योजना में निधियों के संभावित दुरुपयोग के कारण राज्यों में मनरेगा योजना पर नजर रखी जा रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने कार्यस्थलों पर तनाव से निपटने के लिए दिशा निर्देश तैयार किए। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया है कि सभी महिलाएं सुरक्षित और कानूनी गर्भपात की हकदार हैं। सौर भू अभियांत्रिकी के बावजूद भी स्थानीय तापमान का बढ़ना वर्षों तक जारी रह सकता है। और यूनेस्को ने 50 प्रतिष्ठित भारतीय विरासत वस्त्र शिल्पों की सूची जारी की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहली खबर पेपर थ्री के टॉपिक बौद्धिक संपदा अधिकारों से संबंधित है। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन ने वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 जारी किया है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 विश्व की 132 अर्थव्यवस्थाओं के नवाचार पारितंत्र में प्रदर्शन को दिखाता है। इसके अलावा ये सूचकांक नवीनतम वैश्विक नवाचार प्रवृत्तियों को भी ट्रैक करता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग दो उपसूचकांकों पर आधारित है और ये हैं इनोवेशन इनपुट सब इंडेक्स और इनोवेशन आउटपुट सब इंडेक्स। विपो की इस रिपोर्ट के कुछ खास बिंदुओं की बात करें तो जीआईआई 2022 में भारत 40वें स्थान पर है। वर्ष 2021 में ये 46वें स्थान पर था। इस तरह से वर्ष 2022 में निम्न मध्यम आय वाले देशों में भारत सर्वाधिक नवाचार वाली अर्थव्यवस्था बन गई है। लगातार बारहवें वर्ष स्विट्जरलैंड जीआईआई में पहले स्थान पर बना हुआ है और संयुक्त राज्य अमेरिका दूसरे स्थान पर है। जीआईआई 2022 दो नवीन नवाचार धाराओं को भविष्य की आशा के रूप में देखता है। इसमें सबसे पहली धारा है डिजिटल एज इनोवेटिव वेव। ये सुपर कंप्यूटिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऑटोमेशन पर आधारित है। ये वेव जल्द ही सेवाओं सहित सभी क्षेत्रकों में प्रचुर उत्पादकता प्रभाव उत्पन्न करेगी। इसके अलावा ये वेव सभी क्षेत्रकों के बुनियादी विज्ञान में वैज्ञानिक खोज में भी मदद कर रही है। दूसरी धारा है डीप साइंस इनोवेशन वेव। ये जैव प्रौद्योगिकी, नैनो प्रौद्योगिकी, नई सामग्रियों और विज्ञान के अन्य क्षेत्रों में खोजों पर आधारित है। ये समाज के लिए अधिक महत्व वाले चार क्षेत्रकों में नवाचारों में क्रांति ला रहे हैं। ये चार क्षेत्र हैं स्वास्थ्य, खाद्य, पर्यावरण और मोबिलिटी। नीति आयोग प्रतिवर्ष भारत नवाचार सूचकांक जारी करता है। ये जी के व्यापक ढांचे को शामिल करता है। भारत नवाचार सूचकांक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उनके नवाचार में प्रदर्शन के आधार पर उन्हें रैंक प्रदान करता है। इसका उद्देश्य इनके बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। वैश्विक नवाचार में शामिल जो दो उपसूचकांक हैं और ये हैं इनोवेशन इनपुट सब इंडेक्स, उनके तहत संस्थानों को शामिल किया गया है और इन संस्थानों में राजनीतिक परिवेश या विनियामक परिवेश या फिर व्यवसायिक परिवेश शामिल होते हैं। मानव पूंजी और शोध के तहत शिक्षा या तृतीयक शिक्षा या शोध एवं विकास शामिल हैं। वहीं अवसंरचना के तहत सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, सामान्य अवसंरचना या फिर पारिस्थितिकी सततता को शामिल किया जाता है। इसके अलावा बाजार का परिष्करण किया जाता है। इसमें कर्ज या निवेश या व्यापार या विविधीकरण और मार्केट स्केल को शामिल किया जाता है। और व्यवसाय के परिष्करण के तहत ज्ञान आधारित कर्मी या नवाचार संपर्क या ज्ञान ग्रहण को शामिल करते हैं। वहीं दूसरा उपसूचकांक है इनोवेशन आउटपुट सब इंडेक्स। इसमें ज्ञान और प्रौद्योगिकी आउटपुट यानी ज्ञान सृजन या ज्ञान प्रभाव या ज्ञान प्रसार को शामिल किया जाता है। यह रचनात्मक आउटपुट के तहत अमूर्त संपदाएं या रचनात्मक वस्तुएं एवं सेवाएं या ऑनलाइन रचनात्मकता शामिल है। निधियों के संभावित दुरुपयोग के कारण राज्यों में महात्मा गांधी नरेगा योजना पर निगरानी रखी जा रही है। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक कुछ राज्य स्वीकृत से अधिक मनरेगा निधि का उपयोग कर रहे हैं। ये राज्य ग्रामीण जरूरतों के लिए आजीविका के अवसर पैदा करने की बजाय ग्रामीण अवसंरचना के निर्माण पर इस निधि को खर्च कर रहे हैं। दिशा निर्देशों के मुताबिक एक वर्ष में योजना आवंटन का 60 प्रतिशत कृषि और संबद्ध गतिविधियों के लिए उपयोग किया जाएगा और बाकी 40 प्रतिशत निधि का उपयोग परिसंपत्ति या अवसंरचना के निर्माण, प्रशासनिक उद्देश्यों और मजदूरी के लिए किया जाएगा। इस प्रवृत्ति ने आजीविका के अवसरों के सृजन को प्रभावित किया है। इसके अलावा इस योजना के तहत केंद्र के खर्च में भी वृद्धि हुई है। आपको बता दें कि मनरेगा एक बॉटम अप जन केंद्रित मांग आधारित स्वचयन और अधिकार आधारित कार्यक्रम है। ये कार्यक्रम रोजगार की गारंटी प्रदान करता है। इसका क्रियान्वयन देश के सभी ग्रामीण जिलों में किया जा रहा है। केंद्र से राज्यों को निधि का हस्तांतरण प्रत्येक राज्य में रोजगार की मांग पर आधारित है। मनरेगा के अंतर्गत कई कार्यों को शामिल किया जाता है, जैसे कि प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन से संबंधित लोक निर्माण, इसमें जल संरक्षण और जल संचयन संरचनाएं, सिंचाई आदि शामिल हैं। वहीं कमजोर वर्गों के लिए व्यक्तिगत परिसंपत्ति के तहत परिवारों की भूमि की उत्पादकता में सुधार, पशुधन को बढ़ावा देने के लिए अवसंरचना आदि शामिल हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के नियमों का पालन करने वाले स्व सहायता समूहों के लिए सामान्य अवसंरचना का निर्माण किया जा सकता है।
इसके अलावा ग्रामीण अवसंरचना के तहत हर मौसम में चालू रहने वाले ग्रामीण सड़क संपर्क, व्यक्तिगत घरेलू शौचालय आदि का निर्माण शामिल है। मनरेगा योजना के कई उद्देश्य हैं। ये ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक परिवार के वयस्क सदस्य या सदस्यों को मांग के अनुसार एक वित्तीय वर्ष में गारंटीकृत रोजगार के रूप में कम से कम 100 दिनों का अकुशल शारीरिक श्रम वाला रोजगार प्रदान करता है। इसकी वजह से निर्धारित गुणवत्ता और स्थायी उत्पादक परिसंपत्ति का निर्माण होता है। दूसरा प्रमुख उद्देश्य है गरीबों के आजीविका संसाधन आधार को मजबूत करना, सक्रिय रूप से सामाजिक समावेशन सुनिश्चित करना और पंचायती राज संस्थाओं को सुदृढ़ बनाना। विश्व स्वास्थ्य संगठन और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने कार्यस्थलों पर तनाव से निपटने के लिए दिशा निर्देश तैयार किए हैं। WHO के मुताबिक कार्य और मानसिक स्वास्थ्य का आपस में गहरा संबंध है। किसी कार्यस्थल का सुरक्षित और स्वस्थ परिवेश मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर रखता है। वहीं अच्छा मानसिक स्वास्थ्य लोगों की कार्य उत्पादकता बढ़ाने में मदद करता है। ऐसा माना जाता है कि अवसाद और चिंता के कारण प्रतिवर्ष 12 अरब कार्य दिवसों का नुकसान हो जाता है और इस वजह से विश्व अर्थव्यवस्था को लगभग एक ट्रिलियन डॉलर की हानि होती है। ये फैक्ट आप अपने मेंस आंसर राइटिंग में प्रयोग कर सकते हैं, इससे आपका आंसर और ज़्यादा प्रभावी हो जाएगा। साथ ही इस रिपोर्ट में कई सुझाव भी दिए गए हैं कि मनोसामाजिक जोखिम प्रबंधन के माध्यम से कार्य संबंधी मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं को रोका जाना चाहिए। कार्यस्थल पर मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करने और उसे बढ़ावा देने का प्रयास करना चाहिए, विशेष रूप से प्रशिक्षण और उपायों के माध्यम से जो मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता में सुधार करेंगे। इसके अलावा कार्य में पूरी तरह और समान रूप से भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए मानसिक स्वास्थ्य की समस्या वाले कर्मचारियों की सहायता करनी चाहिए। साथ ही कार्यस्थल पर मानसिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए परस्पर संबद्ध कामकाज के साथ एक अनुकूल परिवेश का निर्माण करना चाहिए। दरअसल कार्यस्थल पर मानसिक स्वास्थ्य में सुधार होने से मानसिक स्वास्थ्य सहित बेहतर स्वास्थ्य को मानवाधिकार के रूप में स्थापित कर सकेगा। इसके अलावा सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति में मदद करेगा, विशेष रूप से स्वास्थ्य संबंधी एस डी जी थ्री और सभी के लिए गरिमापूर्ण कार्य संबंधी एस डी जी आठ लक्ष्यों की प्राप्ति में मदद मिलेगी। ये कार्यस्थल पर निष्कासन को कम करेगा और व्यक्तियों या परिवारों की आर्थिक सुरक्षा बढ़ाएगा। ये बड़े श्रम बाजार और उच्च उत्पादकता के माध्यम से उद्योगों को लाभ पहुंचाएगा और स्वास्थ्य देखभाल तथा कल्याण सहायता पर सरकारी व्यय में बचत करेगा। अगली खबर पेपर वन के टॉपिक महिला अधिकारों से संबंधित है और इस संबंध में उच्चतम न्यायालय ने एक बेहद महत्वपूर्ण निर्णय दिया है। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि सभी महिलाएं सुरक्षित और कानूनी गर्भपात की हकदार हैं। एक महत्वपूर्ण निर्णय में उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि अविवाहित महिलाओं को भी उनके 20 से 24 सप्ताह के गर्भ का गर्भपात कराने का अधिकार है, यदि गर्भधारण की वजह सहमति से स्थापित संबंध है। मुद्दा ये था कि क्या अविवाहित महिला को गर्भ की चिकित्सकीय समाप्ति कानून के नियम तीन बी से बाहर रखा गया है। दरअसल नियम तीन बी में उन महिलाओं की श्रेणियों का उल्लेख है जिनके 20 से 24 सप्ताह के गर्भ को समाप्त करने की अनुमति दी जा सकती है। इस निर्णय में ये भी कहा गया कि 20 से 24 सप्ताह की गर्भवती अविवाहित महिलाओं को सुरक्षित और कानूनी गर्भपात देखभाल सुविधाएं प्राप्त करने से रोकना, जैसे कि पुनर्जनन स्वायत्तता, गरिमा और निजता का अधिकार, इसके अलावा विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 के अंतर्गत आता है। ऐसी नाबालिगों को एमटीपी कानून का लाभ दिया गया है जो सहमति से संबंध स्थापित करती हैं। साथ ही चिकित्सकों को इन नाबालिगों की पहचान स्थानीय पुलिस के समक्ष प्रकट करने की जरूरत नहीं है। न्यायालय ने यह भी निर्णय दिया है कि एमटीपी अधिनियम के नियमों के तहत लैंगिक उत्पीड़न या बलात्कार शब्दावलियों के अर्थ में पति द्वारा अपनी पत्नी पर किए गए लैंगिक उत्पीड़न या बलात्कार को भी शामिल किया गया है। वर्ष 1971 में एमटीपी अधिनियम को संसद ने स्वास्थ्य, मानवीय और सुप्रजनन उपाय के रूप में पारित किया था। इसका उद्देश्य कुछ निश्चित परिस्थितियों में और पंजीकृत चिकित्सकों के उचित निरीक्षण में गर्भपात को गैर आपराधिक ठहराना था। अगली खबर जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। सौर भू अभियांत्रिकी के बावजूद भी स्थानीय तापन का बढ़ना वर्षों तक जारी रह सकता है। सौर भू अभियांत्रिकी को सौर विकिरण प्रबंधन भी कहा जाता है। इस शब्दावली का इस्तेमाल उन परिकल्पित प्रौद्योगिकियों का वर्णन करने के लिए किया जाता है जो सैद्धांतिक रूप से पृथ्वी की सतह से सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करके तापमान वृद्धि को रोक सकती हैं। हालांकि एसआरएम यानी कि सौर विकिरण प्रबंधन प्रौद्योगिकियां सैद्धांतिक रूप से वैश्विक ताप वृद्धि को कम कर सकती हैं, लेकिन इनका उद्देश्य वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा को कम करना नहीं है। सामान्य तौर पर प्रस्तावित सौर भू अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकियां हैं समताप मंडलीय एरोसोल इंजेक्शन। इसमें पृथ्वी को ठंडा करने के लिए ऊपरी वायुमंडल में एरोसोल नामक छोटे परावर्तक कणों का प्रवेश कराया जाता है। दूसरा है मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग। इसके तहत समुद्र के ऊपर बादलों में लवण युक्त जल का छिड़काव करने के लिए जहाजों का उपयोग किया जाता है। हवा में प्रवेश करने के बाद ये लवण के कण मेघ संघनन नाभिक के रूप में कार्य करते हैं। ये बड़े और चमकीले बादल बन जाते हैं और सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर देते हैं। इसमें अधिक प्रकाश प्रवर्तक इमारतों का निर्माण किया जाता है। उनकी छतों और दीवारों को अधिक चमकदार बनाया जाता है। उन्हें सफेद रंग से रंगकर ऐसा किया जाता है। इसी प्रकार अधिक प्रकाश प्रवर्तक फसलों को उगाया जाता है। अगला है महासागर दर्पण। इसमें महासागर की सतह पर लाखों सूक्ष्म बुलबुले बनाने के लिए समुद्री जहाजों के बेड़े का उपयोग किया जाता है। अन्य प्रौद्योगिकी है क्लाउड थिनिंग। इसमें वायुमंडल से पक्षाभ मेघों को हटा दिया जाता है। ये मेघ बड़ी मात्रा में दीर्घ तरंग विकिरण को अवशोषित करते हैं। इसके अलावा अंतरिक्ष में सनशेड प्रौद्योगिकी है। इसके तहत सूर्य के प्रकाश को अधिक मात्रा में परावर्तित करने के लिए एक विशाल दर्पण या कई दर्पणों को कक्षा में भेजना शामिल है।
और अगली खबर आर्ट एंड कल्चर से संबंधित है। यूनेस्को ने 50 प्रतिष्ठित भारतीय विरासत वस्त्र शिल्पों की सूची जारी की है। यूनेस्को ने 21वीं सदी के लिए हस्तनिर्मित पारंपरिक भारतीय वस्त्रों की सुरक्षा दस्तावेज जारी किया है। इस दस्तावेज में इन वस्त्रों के पीछे के इतिहास और किंवदंतियों को बताया गया है। इनकी कम होती लोकप्रियता के कारणों का उल्लेख किया गया है और उनके संरक्षण के लिए रणनीतियां सुझाई गई हैं। दस्तावेज में सूचीबद्ध कुछ प्रमुख वस्त्र शिल्प हैं। तमिलनाडु से टोडा कढ़ाई और सुगुंडी, हैदराबाद से हिमरू बुनाई और संबलपुर से बांधा बंधन और रंजन बुनाई, गोवा से कुनबी बुनाई, गुजरात से मशरू और पटोला, महाराष्ट्र से हिमरू और पश्चिम बंगाल से गार्द कोयरियल बुनाई, कर्नाटक से इलकल और लंबाडी या बंजारा कढ़ाई, तंजावुर से सिकल नायकन पेट और कलमकारी आदि। भारतीय पारंपरिक वस्त्रों को कई श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। इसमें कढ़ाई वाले वस्त्र हैं फुलकारी और चिकनकारी, प्रतिरोध रंजित यानी रेसिस्ट डाइड वस्त्र हैं बंधनी और इकत, छपाई वाले वस्त्र हैं कलमकारी, बगरू छपाई आदि और हाथ से बुने हुए वस्त्र हैं बनारसी जरी वस्त्र और कश्मीरी शॉल। आपको बता दें कि प्रत्येक क्षेत्र में वस्त्रों की बुनाई की विशेषता स्थान, जलवायु और सांस्कृतिक प्रभावों के आधार पर विकसित हुई है। भारत अपनी कुल विदेशी मुद्रा का लगभग 27 प्रतिशत वस्त्र निर्यात से अर्जित करता है और देश के सकल घरेलू उत्पाद में ये लगभग तीन प्रतिशत का योगदान देता है। आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। व्यभिचार, एडल्ट्री। उच्चतम न्यायालय ने अनुशासन के सर्वोपरि महत्व पर प्रकाश डालते हुए कहा है कि सशस्त्र बलों में व्यभिचार के लिए अपने अधिकारियों के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए किसी तरह की व्यवस्था होनी चाहिए। वर्ष 2018 में न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा चार सौ सत्तानवे को निरस्त कर दिया था। इस धारा के तहत व्यभिचार को अपराध घोषित किया गया था। इस मामले का हवाला देते हुए सशस्त्र बल अधिकरण ने व्यभिचार के तहत आरोपित सैन्य कर्मियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई को रद्द कर दिया था। कार में छह एयरबैग अनिवार्य। केंद्र सरकार ने कारों में छह एयरबैग को अनिवार्य करने संबंधी निर्देश को एक वर्ष के लिए टाल दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि अब ये निर्देश 1 अक्टूबर 2023 से लागू होगा। इससे पहले सरकार ने केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन करने के लिए एक प्रारूप अधिसूचना जारी की थी। इसका उद्देश्य कार निर्माताओं के लिए एयरबैग को अनिवार्य करना था। इसके कार्यान्वयन को स्थगित करने का कारण वर्तमान में ऑटोमोबाइल उद्योग द्वारा सामना की जाने वाली वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला से संबंधित बाधाएं हैं। एयरबैग आमतौर पर बुने हुए वस्त्रों से बनाए जाते हैं। नायलॉन के वस्त्र जैसे नायलॉन यानी पॉलियामाइड 6.6 एयरबैग कुशन की बुनाई के लिए उपयोग किए जाने वाले सबसे आम वस्त्रों में से एक हैं।
एक्सचेंज ट्रेडेड कमोडिटी डेरिवेटिव्स। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने पंजीकृत विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के लिए नकद निपटान वाले गैर कृषि ईटीसीडीज में व्यापार करने के लिए नियम बनाए हैं। सेबी ने गैर भागीदारी के कारण पात्र विदेशी संस्थाओं के रूट को बंद कर दिया है और इस रूट को वर्ष 2018 में अनुमति प्रदान की गई थी। ईटीसीडीज स्टॉक एक्सचेंजों पर व्यापार योग्य डेरिवेटिव्स हैं। इनका अंतर्निहित परिसंपत्ति के रूप में उपयोगी वस्तुओं के साथ विनियमित परिवेश में व्यापार किया जाता है। उदाहरण के लिए सोना, कच्चा तेल और चांदी। ईटीसीडीज के कई लाभ हैं क्योंकि ये मानकीकृत होते हैं, ये एक मध्यस्थ की उपस्थिति में होते हैं और तरलता के कारण बाजार गहनता होती है और डिफॉल्ट जोखिम का उन्मूलन होता है। Hybrid power plant. Adani green ने राजस्थान के जैसलमेर में विश्व की सबसे अधिक क्षमता वाली सौर और पवन ऊर्जा परियोजनाएं आरंभ की हैं। इन परियोजनाओं में 600 मेगावाट क्षमता का सौर संयंत्र और 150 मेगावाट क्षमता का पवन ऊर्जा संयंत्र शामिल हैं। हाइब्रिड पावर प्लांट ऐसे विद्युत संयंत्र हैं जो दो या दो से अधिक ऊर्जा स्रोतों से विद्युत उत्पन्न करते हैं। इसमें आमतौर पर एक कनेक्शन पॉइंट के साथ नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत का उपयोग होता है। उदाहरण के लिए सौर और पवन का हाइब्रिड हो सकता है, सौर और हाइड्रोलिक का हाइब्रिड हो सकता है और सौर तथा बायोमास का हाइब्रिड हो सकता है। हाइब्रिड पावर प्लांट का लाभ ये होता है कि इसमें विद्युत का निर्बाध उत्पादन दो ऊर्जा स्रोतों से होता है। इससे बेहतर आपूर्ति स्थिरता बनी रहती है, क्षमता कारक में वृद्धि होती है और ट्रांसमिशन नेटवर्क उपयोग का अनुकूलन होता है। लेकिन नकारात्मक ये है कि इसकी इंस्टॉलेशन की लागत उच्च होती है और रखरखाव की प्रक्रिया जटिल होती है। दुनिया का पहला संपीड़ित प्राकृतिक गैस टर्मिनल। प्रधानमंत्री ने गुजरात के भावनगर में विश्व के पहले सीएनजी टर्मिनल और ब्राउनफील्ड पत्तन की आधारशिला रखी है। इस पत्तन में विश्व के सबसे पहले सीएनजी टर्मिनल के लिए अत्याधुनिक बुनियादी संरचना होगी। इसका परिचालन वर्ष 2026 तक आरंभ होने की उम्मीद है। इसे सार्वजनिक निजी भागीदारी यानी पीपीपी मॉडल के तहत विकसित किया जाएगा और इसकी कार्गो हैंडलिंग क्षमता डेढ़ मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष है। आगामी परियोजना में मौजूदा सड़क मार्ग और रेलवे नेटवर्क से सीधे कनेक्टिविटी होगी। ये कनेक्टिविटी सबसे बड़े औद्योगिक क्षेत्रों, समर्पित माल भाड़ा गलियारों और उत्तरी भारत के आंतरिक भागों से जुड़ेगी। इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी। दूरसंचार विभाग ने मोबाइल फोन निर्माताओं के लिए 1 जनवरी 2023 से भारतीय नकली डिवाइस प्रतिबंध पोर्टल पर भारत में निर्मित और आयातित सभी हैंडसेट के लिए आईएमईआई को पंजीकृत करना अनिवार्य कर दिया है। आईएमईआई एक विशेष नंबर होता है जो जीएसएम, डब्ल्यूसीडीएमए, आईडेन मोबाइल फोन और सैटेलाइट फोन की पहचान करने में मदद करता है। प्रत्येक मोबाइल फोन में एक ही आईएमईआई नंबर होता है, लेकिन डुअल सिम वाले फोन में दो आईएमईआई नंबर होते हैं। आईएमईआई नंबर के इस्तेमाल से फोन के चोरी होने पर फोन को ट्रैक करना आसान हो जाता है।
Pinaka multi barrel rocket launcher system. हाल ही में आर्मेनिया ने भारत के Pinaka multi barrel rocket launcher system के लिए पहला निर्यात ऑर्डर दिया है। पिनाका एमबीआरएल प्रणाली एक स्वदेशी रॉकेट प्रणाली है। इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के आयुध अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान ने डिजाइन और विकसित किया है। ये एक सचल रॉकेट सिस्टम है। इसकी अधिकतम सीमा 40 किलोमीटर से लगभग 75 किलोमीटर तक है। अरावली। हरियाणा सरकार ने एक क्यूरेटेड जंगल सफारी पार्क विकसित करने की घोषणा की है। ये पार्क अफ्रीका के बाहर सबसे बड़ा सफारी पार्क होगा। इसका विस्तार अरावली पर्वत श्रृंखला के दस हजार एकड़ क्षेत्र में होगा। अरावली शब्द का मतलब है शिखरों की रेखा। ये पर्वत श्रृंखला भारत के चार राज्यों राजस्थान, हरियाणा, गुजरात और दिल्ली में विस्तारित है। ये भारत में वलित पर्वतों की सबसे पुरानी श्रृंखला है। इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। अरावली पर्वत श्रृंखला खनिजों से समृद्ध है। इस क्षेत्र में संगमरमर, ग्रेनाइट, बलुआ पत्थर, रॉक फॉस्फेट, जावर क्षेत्र में सीसा, जस्ता, चांदी आदि खनिज के भंडार हैं। सांची स्तूप। सांची स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने तृतीय शताब्दी ईसा पूर्व कराया था। स्तूप का मुख्य भाग ब्रह्मांडीय पर्वत का प्रतीक है। हरे रंग की आभा वाली गुम्बदाकार आकृति मिट्टी के टीले को दर्शाती है, जिसका उपयोग भगवान बुद्ध के अवशेषों को ढकने के लिए किया जाता था। स्तूप के सबसे ऊपरी भाग पर स्थित तीन छत्रकों या छत्रवेली को बनाए रखने के लिए एक हर्मिका नामक संरचना बनाई गई है। ये छत्रवेली बौद्ध धर्म के तीन रत्नों, बुद्ध धर्म और संघ का प्रतिनिधित्व करती है। आपको बता दें कि सांची स्तूप की मूर्तियों, स्मारकों और हरे भरे उद्यानों को यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और चेहरा साफ रखिए, क्योंकि कोरोना अभी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है, इसलिए अपनों का और अपना विशेष ध्यान रखें। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम आपसे इजाज़त लेती है। नमस्कार, थैंक यू फॉर लिसनिंग.